हाई फ्रेंड वेल्कम बैक तो मैं चैनल मैं आज आपको एलिए बहुत ही खूब सूरत इसके लिए की सहायता से ब्लोविंग फ्लावर बनाना बताऊंगी इसके लिए हम स्केल लेंगे मोतिया लेंगे अपनी पसंद के नूसा निडिल चले स्टार्ट करते हैं बनाना आई हम एक फ्लावर बनाएंगे इसके लिए हम नॉट लगाएंगे नॉट आपको टाइट लगाएंगे होगी और एक्स्टा ट्रेड को इस तरह कट कर लेना होगा उसके बाद हम स्केल लेंगे और स्केल में देखिए के लिए हम इस नॉट के नॉट के नूचे वाले में इस इस तरह मैंने आपको बहुत से फ्लावर बताये थी और यही फोड़ा अलग है मैं इसे देखे बतारेगे यह हुआ एक, दो हो गया, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नौ, एक दस यह दस बन गया है उसके बाद हम क्या करेंगे इसके अंदर से हमें बटन होल स्टिच बनाना है जिस तरह बटन होल बनाते हैं अब्रोइडरी करते हैं सेम उसी तरह करना है हमें हर जो फोल्ड किया था उसमें एक एक बाद ऐसे बनाना है यहां नौट लगें तो हमेंसे कट कर देंगे नहीं तो या तो नौट को खोल लें कर दो लगें तो यहां था खोल तो बनाना है तो यहां जब टना है तो लगें तो यहां तो बनाना है कर दो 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 अन्हें लड़ियों प्रेश्ट प्रवपार्बर झाल झाल अब देखिए ये मैंने जो बनाया है इसके फर्स्ट वाले को छोड़के अब सेकेंड वाले में इंसर्ट करें जिस एक हमें छोड़ना होगा हर रो में हमें एक छोड़ना होगा तभी ये तिकोना फ्लावर की लेव बनेगी देखिए ऐसे तो हो गया तीन हो गया से मुसी तरह बनाना है जैसा हमने फर्स्ट रोव बनाई है और चार इसमें हमने टैन टाइम्स लपेटा था और देखिए रोव इसमें इसी तरह बनाते ही चले जाएंगे एक बार को साँगे उसके पाँ बनाते हीर को साँगे चाह। एक इसे हम एक छोड़ के फिर बनाएंगे ये वाला बना ले एक मैंने छोड़ा तो ये शेप आया और फिर अब ये वाले को मैंने ही बूँ पटन होल इस पे बनाऊंगे इसके उपर वाले को एक के बाद एक दोनों साइड से आपको छोड़ने होंगे और छोड़ते हुए ऐसे पटन होल इस्टिच पूरा बनाके फ्लावर को कमप्लेट करना होगा तब ये लीव देखें सें इस्तरा बनेंगे तो ये लीव से हैं हमारी इस्तरा ये देखें लास्ट में हमारे पास तीन बनी है और अब हम ये ऊपर वाले एक में डालका एक बार ऐसे बना देंगे ये हमारा इसे पंखुडियों को थोड़ा साथ स्टेट कर लिए और इसके पाल इस वाले में हम दो बना लेए दो के बाद हमें एंड करना है ये हो गया हमारा तो हम जिस साइट से फ्रांट रखेंगे उधर ना करके देखें इस तरफ ज्यादा सुंदर है तो मैं इधर से रखोंगे ये इधर से दोनों सेम हुआ है आपके इसी भी साइट से रख सकते हैं देखे फ्रांट हम अगर आपोजित रखेंगे तो ऐसे करते हुए हमें सुई को इंसर्ट करना है और थ्रेड को अपने पीछी की तरफ कट करना है ये ऐसे इसे आप खींच लीजिए ताकि शेप बिगडेना और हम इस थ्रेड को इस तरफ कट करेंगे और अपनी सारी पंखुडियों को इस तरफ करते हुए बाहर निकालेंगे तो पेखी इस तरह ये फैल जाएगा और उसके बाद हम इसे अरेंच करेंगे अरेंच करते इसमें आप ध्यान दीजिएगा कि जो पी सुई डालेंगे लास्ट वाले में आप मड डालिएगा सेकेंड वाली रो में क्योंकि लास्ट वाले में डालने पर ये खुल सकता है क्योंकि वहां हमने एंड किया था ऐसे इस तरह दगा दूंगी इसमें चार अरेंच हो रहे हैं आप पांच भी अरेंच कर सकते हैं मैं इसमें चार अरेंच कर देंगे अरेंच कर लिया मैंने और आपना इनको इस तरह फैला दूंगी जैसे हमें अरेंच कर दो रहे हैं यहां आप चाहिए तो मूती लगा सकते हैं या आप अभी एंब्रॉइडरी वी कर सकते हैं थोड़ी सी और अब मैं इस साइट से जो कॉर्णर पॉर्शन है वहां छोटे छोटे टांके मारूंगी ताकि यह अच्छे से फिक्स होता है फ्लावर है यह हो गया जैली मैंने इस कॉर्णर में मारा फिक्स हुआ क्योंकि यह जो पॉर्शन है यह गैपिंग का यहां मैं थोड़ी सी एंब्रॉइडरी करूंगी इसलिए मैं थोड़ी गैपिंग छोट रहें इसी तरह सारी पतियों को दो से तीन टाके लगाते हुए सारे पैटल्स को फिक्स कर लेंगे अगर आपको यहां एंब्रॉइड प्री नहीं बनानी हो कोई तब आप सेंट कलर के उनका स्थेमाल करिएगा फिक्स करने के लिए ऐसे ही हम सारे पंखुरियां फिक्स कर लेंगे और इनको अरेंज कर लेंगे तब आपको बता रहें हर फ्लावर के जॉइंट्स में जो हैं हम बिपलॉन स्टिच बनाएंगे यानी रूव स्टिच इसे पिपलॉन भी कहा जाता है ऐसे स्टूई में हम इसे लपेटेंगे बैक वाले पोर्षन से नहीं फ्रंट वाले से एक दो तेन चार पांच छे बार मैंने लपेटा और अब हम थ्रेड को पीछे करते हुए एंब बलॉन के बितन चुक्ति हुआ है किशे है यहां सरा या अरव प्रम करेंगे स्टूँंक्यक清 कंते हाँ इसे इप्लियूनिरा क करते हैं दके हमारी इपलॉन स्टिच दिः करते हैं od अब हम इस वादी के अपिल के अंदर ऐसे कपते हो, इसे आइसे कपते हो, अब दूसरी डिप्लाउन स्टीच हो इसके आगे बनाएंगे, इसी तरह हमें हर दिजाइन में तीन बनानी है, देखे मैंने एक दो तीन बनाई, यहाँ बना दिया, अब यहाँ बनाओगी, यहाँ को कम्प्लीट करोंगी, अपना खूबसूरस सा फ्लावर तयार कर दिया है, अगर आपको पसंद आए, तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्स्क्राइब कीजिएगा, नेक्स्ट क्रीएशन के साथ फिर मिलेंगी, थैंक यू.